नमस्कार, एमसीक्यू सीरीज से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है कि मिशन अमृत सरोवर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कि मिशन का उद्देश्य देश के पानी की कमी वाले जिले में 75 जल निकायों का विकास और कायाकल्प करना है। दूसरा कथन कि इसे आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा लागू किया जा रहा है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है या कौन से सही है? चार विकल्प हैं। विकल्प ए केवल पहला, विकल्प बी केवल दूसरा, विकल्प सी पहला और दूसरा दोनों, विकल्प डी ना तो पहला ना ही दूसरा। देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है डी, यानी कि ना तो पहला और ना ही दूसरा, दोनों में से कोई भी कथन सही नहीं है। आइए देखते हैं कि इसका कारण क्या है। प्रधानमंत्री ने 24 अप्रैल 2022 को मिशन अमृत सरोवर नाम की इस नई पहल की शुरुआत की और जब से इसे प्रारंभ किया गया तब से लेकर अगर हम 9 महीने के आगे की बात करें तो उसमें 30,000 से अधिक अमृत सरोवरों का निर्माण किया गया है, जो लक्ष्य का 60% है। और अगर इस मिशन के उद्देश्य की हम बात करें तो सबसे पहली बात तो यह है कि यह मिशन आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक उत्सव के रूप में शामिल किया गया। साथ ही साथ इसका जो मुख्य उद्देश्य वह यह है कि देश के प्रत्येक जिले के 75 जल निकायों का विकास और कायाकल्प करना। साथ ही साथ जन भागीदारी इस मिशन का मूल है और इसमें सभी स्तरों के लोगों की भागीदारी को शामिल किया जा रहा है। इसके अंतर्गत जो मंत्रालय हैं उन मंत्रालयों की कुल संख्या है 6, जैसे रेल मंत्रालय, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय, पंचायती राज मंत्रालय, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के साथ साथ ग्रामीण विकास मंत्रालय। साथ ही इसमें दो तकनीकी संगठन भी शामिल हैं। पहला भास्कराचार्य राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुप्रयोग भूसूचना विज्ञान संस्थान। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न जो आपके स्क्रीन पर है कि हाल ही में खबरों में रहा भारत का ऑपरेशन दोस्त किस देश से संबंधित है? चार ऑप्शन है। Option A Ukraine, option B तुर्की, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी यूएसए। इसका सही जवाब है बी, मतलब तुर्की। आइए करते हैं इसकी व्याख्या। अब हमें यह पता है कि 6 फरवरी 2023 को तुर्की और सीरिया यहां पर हिंसक भूकंप आए और इस भूकंप के बाद बचाव और राहत खोज के लिए भारत सरकार के द्वारा तुर्की की मदद की गई और जो भारत सरकार के द्वारा मदद की गई और जिस मिशन या जिस ऑपरेशन के अंतर्गत की गई उसका नाम दिया गया ऑपरेशन दोस्त। इसके तहत एक सौ इक्यावन N D R F H Q कर्मियों साथ ही साथ डॉग स्क्वाड की 3 टीमों ने भूकंप प्रभावित तुर्की को सहायता प्रदान की। साथ ही साथ एन डी आर एफ की टीम ने नूरदागी और अंतकिया के 35 कार्यस्थलों में जीवन का पता लगाने सहित खोज बचाव और राहत कार्यों को पूरा किया।
और अब यह राहत कार्य वहां पूरा हो चुका है और एनडीआरएफ की टीम भारत वापस आ चुकी है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कि quick reaction surface to air missile system short form QRSAM के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कि यह कम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल कैनिस्टर आधारित प्रणाली है। दूसरा, यह लगभग 250 से 300 किलोमीटर की रेंज में काम करता है। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला दूसरा दोनों, ऑप्शन डी ना तो पहला ना ही दूसरा। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मतलब ये कि केवल पहला कथन ही सही है। करते हैं इसकी व्याख्या। तो स्वदेशी quick reaction surface to air missile short form QRSAM या कम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल है और यह कैनिस्टर आधारित प्रणाली है। इसे मुख्य रूप से डीआरडीओ के द्वारा डिजाइन किया गया है और उसके द्वारा इसे विकसित किया गया है, जिसका उद्देश्य यहां पर यह है कि गतिशील बख्तरबंद स्तंभ जो सेना के होते हैं उन्हें एक सुरक्षा कवच प्रदान की जाए, किसके विरोध में? हवाई हमलों के विरुद्ध में। उसके साथ ही इसके अगर रेंज की हम बात करें तो यह 25 से 30 किलोमीटर की रेंज वाली होती है। साथ ही साथ QRSAM हथियार प्रणाली की विशेषता यह है कि यह खोज और ट्रैक क्षमता के साथ साथ चलते फिरते काम करती है। साथ ही साथ अगर दो फायर के बीच की समय की हम बात करें तो उसमें यह काफी कम देर लगाती है, मतलब यह हॉल्ट काफी कम समय का लेती है। अब यहाँ एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि आखिर यह कैनिस्टर की प्रणाली क्या होती है। सबसे पहली बात तो यह है कि कैनिस्टर लॉन्च सिस्टम दो प्रकार की होती है। एक, या तो यह गर्म लॉन्च किया जाता है या दूसरा इसे कोल्ड लॉन्च किया जाता है। जब गर्म लॉन्च की बात होती है तो यह मिसाइल सेल में प्रज्वलित होती है, जबकि अगर कोल्ड लॉन्च की बात की जाती है तो जहां मिसाइल को गैस जनरेटर द्वारा उत्पादित गैस द्वारा निष्कासित किया जाता है और यह जो गैस है वो मिसाइल का हिस्सा नहीं होता है। इस प्रकार मिसाइल को गैस जनरेटर द्वारा उत्पादित गैस द्वारा कोल्ड लॉन्च में निष्कासित किया जाता है। और कैनिस्टराइज्ड का मतलब यहां पर यह है कि मिसाइल का अपने भंडारण और हैंडलिंग सुविधाओं में सुधार के माध्यम से कम समय में लॉन्च करने में सक्षम होना। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि UIDF मतलब अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कि शहरी अवसंरचना विकास निधि संक्षेप में UIDF का प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक द्वारा किया जाएगा। दूसरा, इस फंड का उपयोग सार्वजनिक एजेंसियों द्वारा टीयर 2 और टीयर 3 शहरी बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए किया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ए केवल पहला, बी केवल दूसरा, सी पहला और दूसरा दोनों, डी कोई भी नहीं। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है डी कोई नहीं। इसका मतलब यहां पर यह है कि दोनों कथन यहां पर सही है। आइए करते हैं इसकी व्याख्या। सरकार अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब कि जो शहरी अवसंरचना है उसके डेवलपमेंट के लिए UIDF फंड के गठन की बात कर रही है, जो हाल ही में प्रस्तुत बजट में किया गया और इसके अंतर्गत प्रतिवर्ष दस हजार करोड़ रुपए प्रदान करेगी, जिसे प्राथमिकता क्षेत्र ऋण की कमी के उपयोग के माध्यम से स्थापित किया जाएगा। मतलब बात हो रही है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की। साथ ही साथ 2023-24 के बजट के लिए अपने भाषण के दौरान जो वित्त मंत्री हैं उन्होंने इस प्रस्ताव की घोषणा की है कि यूआईडीएफ का प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक द्वारा किया जाएगा और इसका उपयोग सार्वजनिक एजेंसियों द्वारा टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में शहरी बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए किया जाएगा। बढ़ते हैं अपने पांचवें और अंतिम प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि नमस्ते योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ये सभी शहरों और कस्बों में सेप्टिक टैंकों और सीवरों की 50% यांत्रिक सफाई को सक्षम करने के लिए सरकारी पहल है। दूसरा, यह आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक केंद्र प्रायोजित योजना है। तीसरा, यह सफाई कर्मचारियों को स्वच्छता संबंधी उपकरणों की खरीद के लिए वित्त पोषण सहायता और सब्सिडी प्रदान करके मशीनीकरण और उद्यम विकास को बढ़ावा देगा। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही है या कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी केवल तीसरा। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है डी, यानी कि केवल तीसरा कथन सही है। देखते हैं इसकी व्याख्या। नमस्ते, जिसका फुल फॉर्म है national action for mechanised sanitation ecosystem. नमस्ते सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय और आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय की एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। यहां पर हमें गौर करना है क्या, ये एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है और सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा इस योजना को तैयार किया गया और इसे 2022 में लॉन्च किया गया। अगर इस योजना की हम बात करें तो इस योजना को देश के सभी शहरी स्थानीय निकायों तक विस्तारित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। साथ ही साथ केंद्रीय बजट 2023-24 में national action for mechanised sanitation ecosystem यानी कि नमस्ते कि लगभग 100 करोड़ रुपए आवंटित किए गए, मतलब इस योजना के लिए 100 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं और सरकार सभी शहरों और कस्बों में सेप्टिक टैंक और सीवर की कितनी 100% मतलब 100% यांत्रिक सफाई को सक्षम करने पर विचार कर रही है। इसके अलावा यह योजना सफाई कर्मचारियों को स्वच्छता संबंधी उपकरणों की खरीद के लिए वित्त पोषण सहायता और सब्सिडी प्रदान करके मशीनीकरण और उद्यम विकास को बढ़ावा देगा। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने पहले की तरह कुल पांच प्रश्नों पर विचार किया। इसके साथ ही इस वीडियो को विराम देते हैं, फिर मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.